Communication, myself Priyanka. So इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे कि MEDIA कैसे CATALYST का काम करता है SOCIAL CHANGE के लिए। तो CATALYST वर्ड जो है आपने साइंस में सुना होगा कि CATALYST का मीन्स क्या होता है। स्पेशली केमिस्ट्री में जब कोई केमिकल रिएक्शन होती है तो उसको फास्ट करने के लिए CATALYST का इस्तेमाल किया जाता है। तो CATALYST एक वो चीज़ होती है जो किसी भी चीज़ को बढ़ावा देती है, उसे जल्दी मतलब उसे स्पीड अप कर देती है। तो MEDIA जो है CATALYST के रूप में काम करता है SOCIAL CHANGE के लिए, मतलब MEDIA जो है एकदम से SOCIAL CHANGE को, सोसाइटी को बदलने पर स्पीड अप कर देती है, इसका मतलब ये होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो MEDIA के पास जो है पावर होती है सोसाइटी को बदलने की, लोगों को बदलने की, क्योंकि MEDIA में जो दिखाया जाता है उसी के बेसिस पे लोग अपना पब्लिक ओपिनियन बना लेते हैं, सोसाइटी उसी को अपना लेती है और उसी चीज़ पे चीज़ें जो है चलने लगती है। तो MEDIA के पास एक काइंड ऑफ इन्फ्लुएंशियल पावर होती है, इसलिए उसे CATALYST बोला जाता है। फिर MEDIA जो है एक, अ, हमने पहले भी बता, मैंने पहले भी बताया कि MEDIA जो है एक इफ़ेक्टिव CATALYST है SOCIAL CHANGE के लिए, सोसाइटी को बदलने के लिए। सोसाइटी में जो चेंजेस आते हैं वो ड्यू टू MEDIA होते हैं। MEDIA के भी, अ, खाली न्यूज़ चैनल MEDIA में नहीं आता, बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं MEDIA के। तो उन सब चीज़ों के लिए like news, entertainment, programs, sports, everything that is related to MEDIA is, uh, act as a catalyst for SOCIAL CHANGE. तो MASS MEDIA को हम सब जानते हैं कि हम as a fourth pillar democracy का, गणतंत्र का चौथा स्तंभ जो है हम इसे बोलते हैं। इसलिए, इसलिए भी जो है इसे बोला जाता है क्योंकि ये, अ, एक, अ, समाज को बनाने में, उसको बदलने में एक अहम भूमिका जो है वो निभाता है। इसलिए MASS MEDIA को जो है एक फोर्थ पिलर के तौर पे रखा गया है। फिर ये जो है लोगों को मोटिवेट भी करती है MEDIA, उनको डिस्करेज भी करती है। मतलब कहीं ना कहीं इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट दोनों होते हैं। MEDIA के थ्रू लोग जो है अच्छी चीज़ें भी सीखते हैं, MASS MEDIA के थ्रू लोग जो है अपने राह से भटक भी जाते हैं। तो इसलिए ये लोगों को मोटिवेट भी करती है और डिस्करेज भी करती है। इसी के बेसिस पे जो है सोसाइटी बदलने लगती है। उनके अगर इंडिविजुअल में, अ, मतलब बिहेवियर में चेंज आ रहा है, किसी के रहन सहन में चेंज आ रहा है, लाइफस्टाइल में चेंज आ रहा है, खान पान में चेंज आ रहा है, तो वो एक चेंज है। किसी के इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज आ रहा है, मतलब, अ, कि कोई अचानक से, अ, रूरल एरिया से एकदम अर्बन एरियाज में कन्वर्ट होने लगता है, that is what society is changing. तो ये भी क्या होता है, एक SOCIAL CHANGE होता है। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो है पॉवर्टी और इलिटरेसी बहुत ज़्यादा है, इसलिए जो है हमारी सारी सोसाइटी एक जैसी नहीं है। कहीं पर हमें, अ, बहुत ज़्यादा, अ, लिटरेट लोग मिलेंगे, कहीं पर इलिटरेट मिलेंगे। तो ये एकदम अनबैलेंस जो सोसाइटी है हमारी, तो इसमें क्या है, MEDIA जो बहुत वाइटल रोल प्ले करती है specially in the field of journalism. इसमें क्या है, MEDIA कैटलाइजेस, MEDIA कैटलाइज का मतलब आपको स्पीड अप कर देती है लोगों को एक्ट करने के लिए, रिएक्ट करने के लिए। अब जिस तरीके से कभी इलेक्शंस का एग्जाम्पल ले लेते हैं, इलेक्शंस होते हैं तो MEDIA एक वाइटल रोल प्ले करती है लोगों के पब्लिक ओपिनियन को फॉर्म करने के लिए। MEDIA जो है तरह तरह के कैंपेन शुरू करती है इलेक्शन से कुछ टाइम पहले, लोगों की जगह जगह जाकर लोगों के ओपिनियन सुनती है, लोगों जो जनता बोलती है उसे दूसरे लोग देखते हैं और MEDIA उसको जिस तरीके से दिखाती है, अगर MEDIA किसी पॉलिटिशियन को अच्छा दिखा रही है तो लोगों के दिमाग में उसकी अच्छी छवि बनती है। अगर MEDIA किसी के बारे में कम दिखा रही है या फिर उसको नेगलेक्ट कर रही है तो लोग सोचते हैं शायद उसमें उतनी बात नहीं है, इसलिए MEDIA उसको जो है ताव नहीं दे रही है। इसलिए kind of kind of public opinion जो है वो फॉर्म करती है media. Media catalyse the people to form the public opinion, they help the people to act, react and interact. तो इसलिए जर्नलिज्म के फील्ड में जो है वो ज़्यादा होता है कि लोग पब्लिक ओपिनियन जो है वो जर्नलिज्म के थ्रू ज़्यादा बनता है लोगों का। फिर उसके बाद अगर MEDIA की बात करें तो MEDIA की वजह से लोग जो है आजकल बहुत ज़्यादा हर चीज़ के बारे में इन्फॉर्म रहते हैं, उनको एजुकेशन मिलती है, हर चीज़ के बारे में जानने की जानकारी मिलती है। और जो लोग इलिटरेट पीपल हैं जिन्हें कुछ ज़्यादा नहीं पता होता है, लेकिन टीवी के थ्रू, MASS MEDIA के थ्रू, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स है MASS MEDIA के, तो उनके थ्रू जो है लोग आजकल नई नई चीज़ों के बारे में जान पा रहे हैं, जगह जगह के बारे में जान पा रहे हैं। क्योंकि एक छोटे से गाँव में रहने वाले लोगों को क्या पता कि बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है, लेकिन with the help of the TV उनको पता चलता है कि अच्छा इस तरीके के आजकल के ड्रेसिंग सेंस चल रहे हैं, लोग प्रोग्राम्स देखते हैं, उसमें लोग कपड़े पहन रहे हैं कि इस तरीके के कपड़े आ रहे हैं। क्यों एकदम से जो है एन मतलब आपकी जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं वहाँ पर तो आपका ट्रेंड एकदम से आ जाता है, लेकिन जितने भी रूरल एरियाज़ होते हैं वहाँ पे एकदम से ट्रेंड नहीं आता है। वहाँ पे धीरे धीरे करके जो है ट्रेंड, मतलब जब मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में थोड़ा पुराना होने लगता है तो आगे की साइड जब रूरल रूरल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर ये ट्रेंड जो है वहाँ तक वहाँ तक तब तक पहुँचता है जब तक कि मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में वो पहन के ख़त्म भी हो जाता है। तो इस तरीके से क्या है, लेकिन अब लोग जो है थ्रू MEDIA ये सब चीज़ें पहले से ही जानने लगे हैं कि अगर टीवी में कोई चीज़ दिखाई जा रही है तो लोग उसको जानते हैं कि इस तरीके का ट्रेंड, तो वो वहाँ पर कोशिश करते हैं अपने आसपास की जगह पे कि हम भी इस चीज़ को फॉलो करें। तो इसी तरीके से जो है MEDIA एक CATALYST का काम कर रही है सोसाइटी को बदलने के लिए, क्योंकि MEDIA के थ्रू ये एक कोने-कोने तक पहुंचकर लोगों को जानकारी देती है, उन्हें एजुकेट करती है और इन्फॉर्म करती है, जिसकी वजह से आपकी सोसाइटी जो है एकदम स्पीडली जो है बदल रही है। इसलिए इसे CATALYST बोला गया है MEDIA को SOCIAL CHANGE के लिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी तरीके से हम CUET के और भी जो सब, अ, चैप्टर्स हैं उनको कंप्लीट करेंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.